Good morning students, this your Hindi class Aaradhya Vyakaran chapter third वर्ण संयोग। वर्ण संयोग हेतु स्वर के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। वर्ण संयोग क्या है? वर्ण संयोग हेतु स्वर के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। मतलब जैसे हम अ, आ, ई ई, अब ये पढ़ रहे हैं ना तो अ की तो कोई मात्रा नहीं होती है छोटी अ की, पर बड़े अ की मात्रा होती है, छोटी की मात्रा होती है, बड़ी की मात्रा होती है। सभी स्वरों का उच्चारण स्वरूप रूप, स्वतंत्र रूप से होता है। व्यंजनों का उच्चारण स्वर की सहायता से ही होता है। मतलब स्वरों को तो हम उच्चारण स्वरों को हम स्वतंत्र रूप से प्रयोग में लाते हैं और व्यंजनों का उच्चारण जो है स्वर की सहायता से ही होता है। जैसे क प्लस आ, क, प प्लस आ, प, तो क, प ये व्यंजन है सारे ना, तो इसमें आ की, आ का स्वर आ रहा है, तो स्वर की सहायता से ही ये बोला जाता है व्यंजन। स्वर का उच्चारण स्वरूप स्वतंत्र रूप में होता है, किंतु व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से ही होता है। व्यंजन के उच्चारण में आ का मेल पाया जाता है। जैसे क प्लस आ, तो क आ पाया गया ना, का के साथ आ लग रहा है, तो ये स्वतंत्र रूप से नहीं प्रयोग में आया, तो इसमें स्वर की आवश्यकता हमें पड़ी रही है। इस प्रकार अकेला व्यंजन बोलने के लिए अ की सहायता लेनी ही पड़ती है। इसके अतिरिक्त अन्य स्वरों का व्यंजनों से मेल करते समय उनकी मात्राएँ प्रयोग में लाई जाती हैं। जैसे आ स्वर की कोई मात्रा नहीं होती ना, तो ये इस तरह से प्रयोग में लाया जाता है। और और सभी की मात्राएँ होती हैं। जैसे बड़े आ की मात्रा ये होती है, तो ग आ की मात्रा गा में आ का डंडा लग गया ना, तो गाय, आ के डंडा लग के गाय बन गया। और छोटी की मात्रा ये वाली होती है, इधर को ऐसे लगती है ना, तो ये त में लगी तो क्या हो गया, तिल। बड़ी की मात्रा ये इस तरह से लगती है, ये इसमें का में लग गई तो क्या हो गया, कील। इस तरह से ये शब्द बनते हैं। ऊ की मात्रा ऐसे लगती है तो क्या बन गया, पू। या रू, रा में ऐसे लगती है तो रू हो जाता है, रुक, पुल, इस तरह शब्द बनते हैं। और बड़े ऊ की मात्रा ये वाली लगती है तो ये धा में लग गई तो धूल या धूप कुछ भी हो गया। और रा में ऐसे लगी तो ये हो गया रूप ना। री की मात्रा नीचे को लगती है ऐसे, तो ये क्या बन गया, ग, ग के नीचे लग गई ग्रह। ए की मात्रा ऐसे ऊपर को लगती है, ये हो गया शे, तो क्या बोलते हैं, शेर बन गया।
ए की मात्रा कैसे लगती है? दो मात्राएँ लगती हैं, छोटी ए की एक मात्रा लगती है और बड़ी ए की दो मात्राएँ लगती हैं। तो मैं या मैया ऐसे शब्द बन गया। ओ की मात्रा ऐसे लगती है, एक डंडा लगा के ऊपर एक मात्रा लगती है तो ये हो गया को को कोयल। औ की मात्रा ऐसे लग गई, फौलाद, फौ पे लग गई तो फौलाद। कुछ भी और भी शब्द बन सकते हैं ऐसे। से व्यंजन से व्यंजन का मेल। जब एक व्यंजन को दूसरे व्यंजन से मिलाकर लिखा जाता है तो पहले व्यंजन के स्वर का लोप हो जाता है और उसे आधा लिख देते हैं। आधे व्यंजन कई प्रकार से लिखे जाते हैं। मतलब व्यंजनों में पाई होती है, उनकी पाई हटा दी जाती है और अगले व्यंजन को उससे मिलाकर लिखते हैं। पाई वाले व्यंजन ख, ग, घ, च, ज, व, ग, ण, त, थ, द, ध, त, थ, ध, न, प, ब, भ, म, य, ल, व, श श और सा है। ये क्या है? ये पाई वाले व्यंजन है। इनकी पाई ऐसी यहाँ से हटा दी जाती है तो आधा चा हो जाता है ना, आधा चा बन गया, आधा छ बन गया। ये क्या हो गया? ये पाई वाले व्यंजन है सारे। जिन पा जिन वर्णों में पाई नहीं होती है उन्हें पूरा लिखकर या तो उनके नीचे हल का चिन्ह, ये हलत लगाया जाता है, हलत लगाकर लिखते हैं, या उन्हें पूरा लिखकर अगले व्यंजन को उसकी शिरोरेखा हटाकर पहले लिखे वर्ण के नीचे लिख देते हैं। जैसे देखिए ट और ट, ट के नीचे हलत लग गया तो भट्टी ऐसे बन गया, या ऐसे भी लिख दिया जाता है। और द, गद्दी, गद्दी ऐसे लिखा जाता है और द के नीचे फिर से दा लिख दिया जाता है, ऐसे भी लिखा जाता है। क और फा का रूप दूसरे व्यंजन के साथ मिलने से क और फा हो जाता है। जैसे क का है तो यह ये चीज हट जाती है, ये यहीं तक आती है। चक्की, मक्खी, क्या, इस तरह से होते हैं। फा, फा में ये हट गया, हफ्ता, मुफ्त, दफ्तर, ये सब इस तरह के शब्द बन जाते हैं। र का प्रयोग क्या होता है? र का प्रयोग कई प्रकार से होता है। व्यंजन के ऊपर जब र स्वर रहित होता है तो उस तो ये उस व्यंजन के ऊपर लगता है। र जैसे कैसे लगता है, जिससे पहले ये बोला जाता है क प्लस र प्लस म, कर्म, तो ये कर्म बोला जाए और ऐसे लिख दिया जाएगा, ऊपर र लगा जाए तो कर्म हो जाएगा। वर्ण, व प्लस र प्लस ण तो वर्ण हो जाएगा।
ध प्लस र प्लस म, धर्म है ना? अगर हम इसको र ऊपर लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? धर्म। आदर्श। आ प्लस द प्लस र प्लस शा इक्वल टू क्या हो जाएगा? आदर्श। शाह के ऊपर राह लग जाएगा तो आदर्श हो जाएगा। स्वर रहित र को रेफ कहते हैं, इसको रेफ बोलते हैं। क्या व्यंजन के नीचे ट और डा के साथ र इस रूप में वर्ण के नीचे जोड़ दिया जाता है, इसे इस तरह से लगाया जाता है। देखिए, ट प्लस र, ट्र तो नीचे नीचे र लग गया ना तो ट्र हो गया। ट्र से ट्रक, राष्ट्र, ट्रेन, इस तरह के शब्द बनते हैं। डा में डा में नीचे र लगा दें तो क्या बनेगा? ड्र। तो ड्रम, ड्रामा, ड्रेस, इस तरह के शब्द बन जाएँगे। से पाई वाले व्यंजन के साथ इसका रूप पदीन रहता है। जैसे जैसे ऊपर रा लगाने में रेफ हो जाता है और इस रूप में वर्ण के नीचे लगाते हैं तो ये क्या? ट्रक, राष्ट्र, ट्रेन, इस तरह के शब्द बन जाते हैं और नीचे लगाने में ये पदेन कहलाता है। जैसे क प्लस रा, नीचे का के नीचे रा लगा तो क्या बन गया? क्र, चक्र, वक्र, क्रम, ऐसे शब्द बन गए। तो ये क्या बोलते हैं ये वाले रा को? पदेन। के ग के नीचे रा लग गया तो क्या हो गया? ग्रह, ग्राम, ग्रीवा, ग्रास, इस तरह के शब्द बन जाते हैं। भ प्लस रा, भा में नीचे रा लग गया तो क्या बन गया? भ्रम, भ्राता, शुभ्र, इस तरह के सारे शब्द बन जाते हैं। हा में रा मिलने पर इसका रूप अग्र प्रकार हो जाता है, जैसे हस्व, ह्रास आदि से हम हा में नीचे ऐसे रा लगा देते हैं तो बन जाता है हस्व, हा, ह्रास आदि शब्द बन जाते हैं। अब देखिए वर्तनी, वर्तनी क्या है? बकरी। ये क्या है? बैल। प्रत्येक कुछ शब्द कुछ वर्णों से मिलकर बनते हैं, इन वर्णों को ही शब्द की वर्तनी कहते हैं। हमें शुद्ध बोलना चाहिए और शुद्ध ही लिखना चाहिए। अगर हम शुद्ध नहीं पढ़ेंगे, स्पेलिंग सही से नहीं बोलेंगे तो वो वर्तनी जो है गलत हो जाएगी हमारी और वो हमारा शब्द पूरा गलत हो जाएगा। इसलिए हमें शुद्ध बोलना चाहिए और शुद्ध ही लिखना चाहिए, लिखने का अभ्यास करना चाहिए। ओके, तो आप ये पूरा पूरा पाठ आप अपने आप पढ़ेंगे और समझेंगे। जो ना समझ में आए वो आप मुझसे पूछेंगे। Thank you and have a nice day.